Good morning friends, welcome to our channel. देखिए आज आसमान कितना सुंदर होके रखा है और अभी बज रहा है सुबह के साढ़े सात। तो चलिए आज आप लोगों के साथ एक रेसिपी शेयर करती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं रात से तड़का के दाल भिगो के रखी हूँ। अभी इसको मैं प्रेशर कुकर में बॉईल करने दे देती हूँ पानी के साथ। तो इसमें बहुत सारा का दाल है, टोटल फाइव टाइप्स ऑफ़ दाल मैं इसमें दी हूँ। अब इसमें मैं दे रही हूँ नमक, थोड़ी सी हल्दी का पाउडर दे रही हूँ और इसके बाद मैं इसका ढक्कन बंद करके इसको चार सीटी तक पकाऊंगी। तो चलिए पहले गैस को ऑन कर लेते हैं। और हाँ, ये मैं पहले ही अच्छे से धो के ही उसके बाद भिगोने के लिए दी हूँ और उसके बाद मैं सारा मसाला प्रिपेयर करूँगी। इसके लिए मुझे चाहिए एक टमाटर, दो मीडियम साइज़ का प्याज। टमाटर और प्याज को मैं बारीक बारीक काट ली हूँ। देखिए मैं दोनों को ही बहुत छोटा नहीं लेकिन काट ली। गैस में मैं कढ़ाई चढ़ा भी दी हूँ और ये गरम भी अभी हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे तेल, बहुत ज़्यादा नहीं, दो चम्मच के करीब तेल, दो तीन चम्मच तेल हम डालेंगे। ते, तेल गरम होने के बाद उसमें हम डालेंगे सूखी लाल मिर्च। सूखी लाल मिर्च डालने के बाद ये थोड़ा सा लाल हो जाए तेज़ पत्ता डालेंगे उसके बाद और डालेंगे थोड़ा सा हींग। हींग टेस्ट को थोड़ा बढ़ा देता है। और ये सब कुछ देने के बाद मैं इसमें डालूँगी जो कटा हुआ प्याज था उसको मैं अब डाल लूँगी और इसको लाल लाल होने तक फ्राई कर लूँगी। बहुत ज़्यादा लाल करने का ज़रूरत नहीं है, बस मीडियम लाल हो जाए और थोड़ा प्याज सॉफ्ट हो जाए उतना तक हम इसको पहले फ्राई करेंगे। और इधर मैं चढ़ा दी हूँ तवा, इसके साथ रोटी का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है तो रोटी भी हम बना रहे हैं। अब मैं दे दी हूँ टमाटर भी हम डाल दिए हैं कढ़ाई में। और देखिए टमाटर और प्याज दोनों ही अच्छे से फ्राई हो चुका है, सॉफ्ट भी हो गया। अब दिए है एक चम्मच अदरक का पेस्ट और आधा चम्मच के करीब लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के बाद हम दे देंगे सूखी मसाले जैसे हल्दी पाउडर, धन जीरा का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर। मसाला अच्छे से अब भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक इससे इस मसाले से ऑयल ना छोड़ दे। और देखिए ऑयल छोड़ भी दिया है। आप प्रेशर कुकर खोल लेंगे और देख रहे हैं कि दाल भी अच्छे से बॉयल हो गया था। तो हम इसमें दाल मिला देंगे पानी के साथ, पानी भी नहीं फेंकेंगे क्योंकि दाल का पोषण पानी में भी है। इसके बाद अच्छे से चला के इस, इसको बॉयल, देखिए बॉयल भी हो चुका है। और आप दे रहे हैं गरम मसाला पाउडर। ये एकदम लास्ट स्टेज है। आपके पास अगर कसूरी मेथी है तो वो भी आप दे सकते हैं। मेरे घर में नहीं है तो मैं नहीं दे रही हूँ। और अभी लगभग हो चुका है, बन चुका है, तो मैं अब गैस ऑफ़ कर दूँगी। और देखिए मैं सर्व भी कर ली हूँ और इसके ऊपर से थोड़ा प्याज, थोड़ा खीरा और थोड़ा सा चाट मसाले के साथ आप लोग सर्व कर सकते हैं। और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। Thank you for watching. Bye bye.